कोरोना महामारी की वजह से तमाम तरह की दिक्कतों ने वर्ष 2020 को पूरे देश नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व के लिए एक बेहद ख़राब वर्ष के रूप में दुनिया ने देखा। लेकिन आने वाला वर्ष कई नई उम्मीदों को लेकर के आ रहा है। कोरोना की वैक्सीन आने की उम्मीद वर्ष 2021 से है और इन तमाम उम्मीदों के साथ अंबिकापुर शहर में, अंबिकापुर नगर निगम में शहरवासी किन उम्मीदों के साथ किन सौगातों को देख सकेंगे, इन तमाम मामलों में बात करने के लिए हमारे साथ अंबिकापुर नगर निगम के मेयर डॉक्टर अजय तिर्की हैं। डॉक्टर साहब, स्वागत स्वागत है आपका ETV भारत पर। डॉक्टर साहब, वर्ष 2021 20 में हम लोगों ने सभी ने काफ़ी मुश्किल दौर देखा। वर्ष 2021 किन नई उम्मीदों के साथ आ रहा है और क्या योजनाएँ शहर को मिलने जा रही हैं?
देखिए, ये वर्ष काम के हिसाब से भी सोचें तो बहुत कठिन परिस्थिति से पूरा देश ही नहीं पूरा विश्व बहुत कठिन परिस्थिति से गुजरा है। इसमें हम लोगों ने कई अपनों को खोया। लेकिन मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि अगले वर्ष फरवरी मार्च तक, जैसा कि ऊपर स्तर पे बात हो रही है और वैक्सीन के लिए ट्रायल चल रहा है, वैक्सीन ज़रूर आ जाएगा और एक अच्छी खबर लेके पूरे देशवासियों के लिए, पूरे विश्व के लिए आएगा और हम बेहतर तरीके से जी सकेंगे। और जो भी काम हमारे इस कोरोना काल के कारण रुके और शहर के विकास के लिए भी जो बहुत अच्छे अच्छे काम हम लोगों ने सोचा था वो रुके थे, उम्मीद करता हूँ कि उन सभी कामों को हम पूरा करेंगे। इसमें हमारा सबसे पहले तो टारगेट था कि हम ट्रांसपोर्ट नगर बनाएं, और लेकिन इस बीच में हो नहीं पाया। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगले वर्ष हम ट्रांसपोर्ट नगर बना के शहर के पूरे रिंग रोड को व्यवस्थित कर पाएंगे और जो दुर्घटनाएं होती हैं उससे बच सकेंगे और लोगों को व्यवस्थित भी कर पाएंगे। इसी तरीके से मंडी के लिए हमको पैसा भी मिल गया है, ज़मीन भी पूरी तरह से माने अग्रिम पोजीशन में हमारे पास है। उम्मीद करते हैं नए साल में हम उसे भी शुरू करेंगे भी और पूरा करेंगे और पूरे थोक मंडी को हम व्यवस्थित तरीके से वहाँ पर स्थापित करेंगे। इसी तरीके से बहुत सालों की, माने जब से निगम बना है तब से हम एक पानी टंकी के नीचे ऑफिस पे काम कर रहे हैं।
कई जगहों के डिसीजन हुए, लेकिन कभी कोई पट्टे का ज़मीन कोई किसी दूसरे विभाग को आवंटित, ऐसी परिस्थिति में हम लोगों ने अपने निगम के सामने के ही जगह को मांगा है और उसका अग्रिम आधिपत्य भी हमें बहुत जल्दी मिल जाएगा। हमें उम्मीद है कि हम नए भवन में अगला कार्य शुरू करेंगे। वो भी एक, एक बड़ा काम होगा शहर के लिए और किसी भी शहर को व्यवस्थित करने के लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। आपने देखा होगा कि जो हमारा नया बस स्टैंड है बंद तो गया दस पंद्रह साल से ज़्यादा हो गया उसको, लेकिन उसकी स्थिति कभी भी बेहतर नहीं हो सकी क्योंकि वो निचले क्षेत्र में बना था और काफ़ी दिक्कतें गाड़ी वालों को भी और पैसेंजर्स को भी होता था। लेकिन वो आरसीसी अगले दो महीने में पूरा कंप्लीट हो जाएगा, आपने देखा होगा, काम शुरू भी हो गया है। तो बस स्टैंड भी एक व्यवस्थित तरीके से होगा। रही बात हम लोग के स्वच्छता से जुड़ी हुई, तो उसको हम लोग एक चैलेंज करके और शुरू से ही हम लोग ने गार्बेज को एक चैलेंज सोच के काम किया है, जब से हम लोग यहाँ पे सत्ता में आए हैं। उसी तारतम्य में हम लोगों ने गार्बेज कैफ़े जो शुरू किया था, जिसकी चर्चा यूएन तक में हुई, कोरोना काल के कारण, फिर अभी बस स्टैंड के अपग्रेडेशन के कारण नहीं चल पाया, बंद करना पड़ा परिस्थितियों के अनुसार और शासन के निर्देशानुसार। अभी वहाँ के कार्य पूर्ण हो, पूर्ण हो जाने के बाद में उससे भी बहुत अच्छे से हम लोग शुरू करेंगे। और जो प्लास्टिक को डिस्करेज करने के लिए और पुअर पीपल्स को इनकरेज करने के लिए जो हम लोगों ने शुरू किया था एक सोच के साथ में, वो अच्छे से शुरू होगा। अभी चूँकि अमृत योजना काफ़ी दिन से पेंडिंग हो गया, पेंडिंग नहीं करना चाहिए, कोरोना काल के कारण काफ़ी धीमी गति हो गई थी, लेकिन उसे भी हम लोगों ने अवसर का सोच के बीच के जो जगह बची हुई थी मेन लाइन के, उसे भी पूरा किया है। और वाकई में मैं, मैं अपने वर्कर्स को, इंजीनियर्स को सैल्यूट करूंगा कि उन्होंने इतने कठिन परिस्थिति में भी काम किया और उसे बंद होने नहीं दिया। आ, वो काम एक पूर्ण हो जाएगा वाटर सप्लाई का, अगले तीस चालीस साल के लिए वो फिर हमारे लिए एक अच्छा काम हो जाएगा। उसी तारतम्य में हम लोगों ने काफ़ी सड़कें खोदी पाइपलाइन डालने के लिए, वो पूरा नहीं हो पाया। हम लोगों ने पुटअप किया है प्रोजेक्ट कि पूरे शहरों के सड़कों की उम्र भी पंद्रह साल से ज़्यादा हो गई है और वो रिनोवेशन और नए रोड के कैटेगरी में आ गया है। तो उसके लिए मांग की है, मुझे पूरी उम्मीद है कि वो मिल जाएगा तो हम पूरे शहर के सड़कों को व्यवस्थित तरीके से बना के बेहतर कर सकेंगे।
डॉक्टर साहब, अंबिकापुर नगर निगम की जो पहचान है वो पूरे देश में हमेशा इनोवेटिव आइडिया जो आपके होते हैं और उस वजह से हमेशा चर्चा में होता है अंबिकापुर नगर निगम। क्या आने वाले वर्ष में कुछ ऐसे ही नए इनोवेशन देखने को मिलेंगे?
आ, मुझे ये बताते हुए भी खुशी होगी कि आ, जैसे कि राज्य शासन का बहुत ही बहुमुखी योजना इस कोरोना काल के लिए गोधन योजना जो शुरू की है, उसमें ये अंबिकापुर निगम पहला है जिसको गोबर को हम लोगों ने लकड़ी का स्वरूप दे के सबसे पहले हम लोगों ने पुटअप किया है। यानी कोई भी काम हम लोगों ने शुरू किया तो ये सोचा कि उसका एंड स्टेज कैसे हो। जैसे कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, उसमें हम लोगों ने प्लास्टिक्स को पूरे एंड स्टेज तक किया और रिसाइकिल किया। वैसे ही गोबर प्रतिदिन हमारे यहाँ लगभग 20 टन आ रहे हैं। अब वो जमा होते होते पहाड़ सा हो जाता, लेकिन हमने तुरंत सोचा कि इसको कैसे उसके एंड स्टेज करके उसको रिसाइकलिंग में यूज़ करें, ताकि एक रोटेशन कोई भी चीज़ का बना रहे और कोई भी चीज़ काम करते करते वो हमारे लिए माने विपत्ति ना बन जाए। तो एंड स्टेज होगा, रिसाइकिल होगा, तो निश्चित तौर पे सारी चीज़ें सिस्टमेटिक चलेंगी।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब हम ETV भारत से बातचीत करने के लिए। तो ये थे अंबिकापुर नगर निगम के मेयर डॉक्टर अजय तिर्की, जिन्होंने बताया कि जो निरंतर काम चल रहा था बीते वर्ष में वो काम प्रभावित भी हुआ, लेकिन आने वाला वर्ष 2021 तमाम तरह की योजनाओं का लाभ शहर को मिलेगा। इसके साथ ही जो इनकी और नगर निगम और अंबिकापुर शहर की पहचान रही है, जो इन्हें इनोवेटिव आइडिया यहाँ पे लागू किए जाते हैं, लगातार नए इनोवेशन अंबिकापुर करता है, वो जारी रहेगा। और इस इनोवेशन की सफलता के पीछे का जो कारण इन्होंने बताया वो ये था कि किसी भी योजना को शुरू करने से पहले अंबिकापुर नगर निगम उसके एंड स्टेज की अंतिम उपयोग की योजना तैयार कर लेता है कि योजना से मिलने वाले लाभ को अंतिम तक कैसे लोगों तक पहुंचाया जाएगा। और यही वजह है कि लगातार अंबिकापुर नए इनोवेशन में देश में अपनी एक अलग पहचान बनाता जा रहा है। देश दीपक गुप्ता, ETV Bharat, सरगुजा।